पर पढ़ते रहेंगे तो contract account सबसे पहले यह कौन से unit है हमारा एक है process costing process unit है यूनिट दिखाना कौन से है एक पर book दिखाना कौन से unit है मैं बता देता हूं कई बार contract costing ना मिलता नहीं है ढूड़ने को job and contract costing है job and contract costing चेप्टर का नाम है job and contract costing लेकिन इसमें से job का कोई लेना देना नहीं है सिर्फ contract costing आता है हाँ तो अलग-अलग book में अलग-अलग है तो आप concept देखिए मैं question दूँगा आपको PDF में ठीक है हाँ इस chapter का job and contract costing भी है ठीक है अब contract costing यह है समझे यह क्या होता है सिंपल सी बात है हमारा costing है यह मान लिजिए मान लिजिए मैंने मैंने क्या करा building बना दी एक और building की अगर हम बात करते हैं तो आप अच्छे से जानते हो कि building जब बनता है ना तो यह भी एक technical part है मैंने एक building बनाया और मान लेते हैं कि यह मैं हूँ या आप अपने आपको समझ लें या मुझे मान लें है ना और यह है इस building को बनाने वाला मालिक ठीक है यह है honor honor से जो हमारी बात्चीत चलेगी ना वो बात्चीत क्या चलेगी अभी building है नहीं मान लो honor से क्या बात्चीत चलेगी मेरे और honor के बीच में बात्चीत चलेगी honor बोलता है कि भईया मेरी जमीन एक मकान बनाना है तू बना देगा क्या तो मैंने बोला हाँ मैं बनाऊँगा तो यानि अगर मैं मकान बनाने की बात कर रहा हूं तो मैं एज़ा क्या हो गया builder मैं builder हो गया या हो गया contractor contractor हो गया मैं या फिर हिंदी उस सब्द में बोल दो मुझे बड़ी सीदी से बात है ठीक एदार हो गया है ना यही काम करते है सिंपल सी बात है तो यह मैं मिरको बोलेगा मेरा बना दो मकान बनाने का प्रोसीजर सित नए साथ की थेक नदे रहा है और और जब एं कंडेशन हो जाएगा तो मैं इसको यह बीडिंग रात तो नहीं बनाकर दे सकता लेकिन हाँ धीरेगा धीरे धीरे मैं इस building को बनाता रहूँगा और बनता रहेगा ठीक है ना दीरे दीरे ये building बनता रहेगा तो इस case के अंदर ये जो व्यक्ति है ना ये कौन है honor इसको ना इस सब्द के अंदर बोला गया contractee यहाँ पर क्या बोला गया contractee तो पहले दो शब्द को समझना आप एक है contractor और एक क्या है सर contractor तो दोनों के सब्दों में फरक है contractor कौन होता है जो की होता है ठेकेदार जो की बनाएगा और contractee कौन होता है जो की देर आए ठेका मालिक हम building बनाएगे तो हमारे लिए challenge है कि जब हम तो हम कहीं न कहीं अपने लिए एक P&L तयार करेंगे क्योंकि आप जो भी वैप आ रही हो P&L बनाएगा चाहे परचुन की दुकान कर रहा हो चाहे सबजी बेच रहा हो चाहे ठेकेदार हो अपना प्रॉफिट तो निकालेगा जब तक Profit नहीं होगा बिजनस में काम कैसे कर सकता है तो Profit निकालने के लिए जो इस मुझे पैसे देगा अब मै क्या सेल मेरे लिए क्या है अगर मैं Contractor हूँ तो मेरे लिए सेल क्या है सेल का मतलब मैं simple सी बात जानता हूं यहां जब पैसा आता है नहीं रेगलर उसी फिलोसे सेल बोलते हैं मैं टूशन पढ़ा रहा हूँ तो मिरे लिए सेल्स क्या है जो मैं पढ़ा रहा हूँ यह मिरे लिए सेल्स है सब्जी वाले के लिए सब्जी बेच रहा है सेल्स है तो कॉंट्रेक्टर के पास पैसा कहां से इसका सीमेंट खर्च हो सकता है, ब्रिक्स खर्च हो सकता है, या फिर आइरेन खर्च हो सकता है, इसका स्टील खर्च हो सकता है, लेवर खर्च होगा, इसका यही सारा तो खर्चा होगा, और वो सारे खर्चे इसके यहां पे आ जाएंगे, समझ रहे बाद, उसके बाद हम क्य क्या करेंगे भाई या सेल पता चलिए सब कुछ पता चलिए क्लोजिंग स्टॉक भी यहां जाएगा यहां पर क्या निकल जाएगा नेट पॉफिट तो बहुत आसान चेप्टर 15 नंबर एकदम फ्री के दे दिये जाते एक तरीके से आपको पी अगर समझ में आ गया ना जिस नंबर दो, कॉंट्रेक्ट अकाउंट ही आता है सरिफ एकजाम में बनाने को बहुत एडवांस कॉंसेप्ट आ गया तो बोल देगा भाई तु एक काम कर यार कॉंट्रेक्टी अकाउंट भी बना दे और बहुत advance हो गया तो बोलेगा तु एक काम कर balance sheet भी बना दे और सर इसका balance sheet इतना मज़ेदार है ना जो पुराने हम balance sheet करते थे एक एक घंटा लगता था चार से पांच मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसके balance sheet में क्योंकि पूरी balance sheet बनाएंगे ना जो बनाएंगे ना contractor stock stock लिखके खतम करतेंगे बस एक formality मान के चलो तो यहाँ पे इस account के सबसे पहले समझो contract account contract account कौन बना रहा है ठेकेदार बना रहा है ठेकेदार क्यों बना रहा है अपना profit and loss निकालेने के लिए उसका profit and loss क्या आएगा actual इसको कौन सा AS govern करता AS 7 के according चलते है इसको govern करता AS 7 लेकिन हमारे costing के अंदर AS नहीं होता हमारा costing के standards कुछ नहीं आए है पिछले सालों में तो वो हमें पढ़ने पढ़ेंगे उससे लेना देना नहीं है अभी हम पहले इस सवाल पर focus करते हैं पहले basic concept देखिए सर basic concept क्या है हम सीखना है contract account contract account कौन बनाएगा ठेकेदार बनाएगा ठेकेदार को क्या बोलेंगे contractor और जो contractor देगा हमें उसे बोलेंगे contractee समझ मैं आई बात आपको और किसके लिए काम करेंगे हम अपने लिए हाँ honor नहीं हम ही बनाएंगे उसका account भी यह कुछ नहीं करेगा यह तो मौज करेगा और यह सिर्फ पैसा देगा यह सिर्फ आएगा अब इसके बीच में क्या-क्या body सारी कहानी आएगी उस चीज़ को हम समझ समझ के लिखेंगे account के अंदर तो मैं सबसे पहले जो आपके सामने share करने जा रहा हूं सबसे पहले बनाने जा रहा हूं contract account काफी बच्चे ना recorded classes लेते हैं तो वो बच्चे भी मैंने पहले बता दिया तो live class में लोगे ने तो समझ जाना है कि यह material chapter ना अभी हुआ नहीं है और material chapter फिर हम अलग से कर लेंगे और किसी को ना मान लो कोई बच्चा बोलता है सर मेरी आज ना first class है क्या समझ में आएगा बिलकुल 101% समझ में आएगा किसी चीज से कोई लेना देना नहीं है सर इसका किसी chapter से कोई लेना देना नहीं है आपके जीवन में जितना भी है जो बच्चा science का आर्ट का भी बैठेगा उसको भी समझ में आ जाएगा इसमें तो पर्टिकुलर ठीक है ना पर्टिकुलर यह है हमारा account इस account को हम एक बार फटा फट से फिल करते हैं और देखेंगे ठीक है सबसे पहले two side में क्या लिखूँगा मैं खर्चे एक तरीके से मैं थोड़ा सो basic concept क्लियर करने के लिए मैं बोल दूँ इधर सारे खर्चे आ जाएंगे और इधर सारे हमारे जो receipts होंगे वो आ जाएंगे खर्चा क्या होगा मेजर खर्चा होता है हमारा सबसे पहले material ठीक है ना सर material क्या हो सकता है cement हो सकता है rate हो सकता है आपका और भी सारे जो चीज लगते हैं भाईया मकान बनाने में वह ही होगा material के बाद जो मेजर खर्चा होगा labor और labor को wages भी कहते हैं उसके बाद मेजर खर्चा होगा overhead sir overhead खर्चे को भी बोलते हैं इसके अंदर क्या क्या आ सकता है सब कुछ आ सकता है जैसे आ सकता है office expense इसमें आ सकता है salary इसमें अब कई बार न ऐसा होता है आपका क्या outstanding भी गीवन होगा तो मैं माल लेता हूँ कि यहाँ पर लिख देता हूँ suppose करो और क्या खर्चा होता है खर्चा journal expense और question में कहता है outstanding है तो plus कर देंगा outstanding वही P&L वाला फंडा ठीक है न और prepaid होगा तो क्या घर देंगा अपन minus कर देंगे समझ में आरे ये बात आपको तो यह आगे हमारा कौन सा side debit side जिसके अंदर हमने सारे book क्या कर दिये सर खर्चे कर दिये पहले यहां तक किसी को दिक्कत है समझ में आ रहा है फटा फट से अब by side में पता है क्या लिखेंगे अब मुझे एक बात बताना contract जो मकान उकान बनाते हैं तो कितना time लगता है या फिर जल्दी बन जाता है यह time लगता है मैं नेता जी सुभास पेलिस के पास शुकुरपूर में रहता हूं तो यहां पर एक building है और building मैं देख रहा हूं पीपी जोलिस के साथ में सायद मैं छटी क्लास में था तब मैं देख रहा था और अब भी बनी रहा है ठीक है आप सबने भी देखा होगा आप भी बच्पन में थे तब भी वही बन रहा था और आप बड़े भी होगे तब भी बन रहा है तो करीब मेरे को लग रहा है 10-12 साल से भी पता नहीं कितने साल होगे उसको बनते हुए मैं तो देखी रहूं कभी तोड़ते हैं फिर बनाते हैं तो building बनाने का एक long process होता है और हमें accounting एक साल की करनी है तो होता क्या है generally अगर मान लेते हैं कि हमारा contractor का ठेकेदार लिया पांस सालों का ठीक है ना five सालों का ठेके माद लिया है तो यहां पे होता कि है सारा contract का पैसा हमें यहां नहीं मिलता आप सोचलो आप मकान बन वाओगे अपना ठीकेदर को ठोड़ी बोलोगे, इस ने है बोला मैं 20 लाक रुपे में तेरा मकान बना दूँ मा और आपने बोला ऐसा थोड़ी करो लिए 20 लाक रुपे और मकान बना आप बोलोगे ठीक है मकान बनाओ एक लाख रुपे एडवांस रखो और बनाओ फिर ठेकेदार आएगा बोलेगा भाई एक लेंटर डाल दिया और पैसे दो ठीक है चार लाख रुपे और लेलो यानि जैसे जैसे वो काम को फिनिस करता जाएगा वैसे वैसे पेमिंट करेंगे तो यहाँ पे जो कॉंटर को जो पैसे मिलते है ना वो मिलता है according to work done ठीक है ना आप खुद अब्जर्व करो as a person, normal person चलो आपको मकान बनाना है और आपका मकान सोचो के 50 लाख रुपे में बनने को तयार है तो एकदम से 50 लाख थोड़ी दोगे, धीरे धीरे दोगे, तो हमें इस साल का accounting करना है, तो इस साल का करने के लिए तो by contract price तो नहीं लिख सकते ना अगर मैं यहाँ लिख दूँ by contract price और पूरे 50 लाख लिख दूँ तो ऐसा possible ही नहीं है भाई, कहां से मिल जाएंगे तिरे को 50 लाख, जितना पैसा मिलेगा वही तो सेल मान होगे, तो सर यहाँ पे करने के अवाले हैं हम जितना पैसा मिलेगा वही लिखेंगे तो यहाँ पे हमें मिलेगा क्या सर यहाँ पे काम done हो गया या नहीं हुआ, work done हो गया या नहीं हुआ, मुझे जवाब दीजिए work done हुआ या नहीं हुआ जब work done नहीं होता तो एक प्यारा सा नाम बोलते है work in progress ठीक है ना कार प्रगति पर है work in progress तो हम यहाँ पर contract ना लिखके क्या लिखेंगे work in progress यह heading हो गया work in progress ठीक है अब work in progress के अंदर दो बाते हो सकते है work certified हो सकता है work not certified हो सकता है तर यह क्या जहमेला है work certified और not certified क्या है बड़े आसान सब्दों में समझेगा work certified क्या है work not certified क्या है देखिए मान लिजिए आप ना जब भी मकान बनाते है नॉर्मली तो हम खुद बना लेते हैं ठेकेदार लेकिन मालिक जो होते हैं जो बड़े बड़े कांट्रेक्ट होते हैं तो मालिक अपने साथ एक आर्खीटक्चर को ले के घुमता कि MIDक्र पंडुटेंट को जो बतते क्या भना रहा है छां क्या बणा रहा है कैसे बना रहा है जो design है वह बना रहा है नहीं बना रहा वह Соसीं इन तो मैं अपना बना रहा ही मैं ले चिछी और रहा है नंब तो जो डिजाइन त्यार करते हैं उनके पास समय नहीं होता इतना वह भी छोटे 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 लोगों के साथ जुड़े होते हैं उसके साथ काम करते हैं तो उसको क्या करते हैं, हम एक ही बार बुलाते हैं, साल में, एक ही बार बुला, इसको साल में payment देने वाले हैं, payment देने से पहले बुला लेते हैं, बोलते हैं, जल्दी जल्दी यार, देख कितना मकान बना, तो यहां मकान इतना से बना, फिर यहां थोड़ा और बड़ा बना फिर थोड़ा और बना बना आर्किटेक्चर को बुलाया तो ऐसा में भी पॉसिबल है कि आर्किटेक्चर मेरे पास एक मार्च को आ गया एक तीन को आ गया और उसने मकान को देख लिया कितना बना नहीं बना कब आ गया एक मार्च को फिर मैं दो मार्च को बुलाऊंगा तो आप आएगा क्या हो नहीं आएगा एक मार्च को आने के बाद आर्किटेक्चर ने बोला मकान को देखा भाई यह रहां मेरा मकान मकान को देखा हाँ तेरा मकान तो बन रहे हैं और तेरा मकान पूरा कितने का था 50,000,000 का मैंने बोला थीखा दिया 50,000,000 का थोड़ी थोरी काम हुए तो इस खुंस्थ को जो आर्किटेक्चर बोल के जा रहे हैं के तिरह 20 पर हुए इस सटोन को बोलते हैं वरक सटीफाइड इसको क्या बोलेंगे हम वरकका करके जा तो इस concept को बोलेंगे वर्क certified तो यहां पर आएगा हमारा वर्क वर्क certified फुड़ा clean कर देते हैं लिख देते हैं वर्क टी अब भाया आर्किटेक्चर को यहां बुलाया वो कहां चले गया अपने दूसरे काम पर चले गया क्या ठेकेदार इस काम के बाद एक तीन क्योंकि साल खतम कब होगा हमारा इक 31 धिन अब थेकेदार ऐसे स्थोड़ी बुलेगा मैं काम नहीं करूंगा वह तो खरता रहे अपना काम बोलेगा तू पैसे लाब खाई त dollar कर लिए तो पैसे देरे ये नहीं होगा ले ले पैसे भाई तू तो अब जो हम उसको पैसे हम ठेकेदार को दे रहा है यानि जो ठेकेदार ले रहा है उस काम के पैसे ले रहा है जिसको आर्किटेक्ट्चर ने certified किया है नहीं किया नहीं किया तो इसलिए उसका नाम पड़ जाता work not certified work not तो आप लॉजिकली सोचो, एक बार दिमाग में सोचो, आप एक बार सोचो दिमाग के अंदर, कि सर अल्टीमेटली ठेकेदार के लिए जितना पैसा आएगा वही तो सेल है, और पैसे दो ही आ सकते हैं, एक सर्टीफाइड जो करके गया वह आएगा, एक नॉट सर्टीफाइ आर्किटेक्चर है न, वो आता है 31 को, साल के अंड में, और यहां से यहां से यहां से यहां से काम चल रहा है, 31 को आता है साल के अंड में, मुझे फटा-फट से जवाब देना, बताओ, वर्क नॉट सर्टीफाइड कितना होगा, कोई बच्चा बता सकता है, वर्क नॉट स सभी का आंसर आ गया लगबग लगबग जीरो तो बड़ी बेसिक सी बात है क्या ने आपको समझ में आया एक बच्चा बोल रहा है समझ में नहीं आया वर्क नॉटिस सर्टीफाइड यानि साल ये मेरा पूरा है साल ये मेरा पूरा है मैं इसे मिटा देता हूँ और जिस time को वो नहीं बोल पाया उसे वोले गए वर्क नॉट शर्टिफाइड समझ के बाता तो सवाल में जरूरी नहीं है कि वर्क नॉट सर्टिफाइड होगा यह फोगा है सबी हो सकता 31 मार्च को तो वर्क सर्टिफाइड नहीं है यहाँ तक कोई दिक्कत यहां तक किसी को कोई परेशानी समझ में आ रहे हैं अब यहां तक clear होने के बाद अब ना मैं एक छोटी सी बात पूछता हूं मानलो एक मैंने अकाउंट बना है मैंने एक अकाउंट बना है यहां लिखा मसीनरी पचास हजार और बाई साइड में लिखा मसीनरी चालिस हजार तो मैं सवाल पूछना चाहता हूं कि यहां पे इस अकाउंट के अंदर रिफलेक्ट अमाउंट कितना है इस अकाउंट के अंदर रिफलेक्ट अमाउंट कितना है कौन बच्चा बताएगा इस account के अंदर reflect amount कितना है reflect का मतलब account में actually में मैंने दिखाया है कितना अगर मैं इधर 50 लिखूँ इधर भी 50 लिखूँ तो दोनों साइट balancing कितना हैगा 0 मैंने इधर 50 दिखाया इधर 40 इस तो 40 से 40 तो cut गया तो ultimately मैंने बस इधर 10 ही दिखाया है इस बात से agree है तो बच्चों ने जवाब भी दे दिया सर 10 हजार ही है तो बड़ी basic सी बात है अगर मैं दो तरीके से दिखा सकता है इसको सर दो तरीके से क्या बताना चाहते हैं एक तरीका depreciation दिखाने का पता ही क्या होता है मैं यहाँ depreciation लिख दू 10 हजार रूपे एक तो यह तरीका है दूसरा अगर 10 हजार का depreciation है तो मैं एक यह भी कर सकता हूँ मैं यहाँ पर machinery लिख दू कितने सर 50 हजार रूपे और इधर machinery लिख दू मैं कितने 40,000 रुपे, तो automatically 10,000 रुपे इधर दिख गया, हमें दिखाने की जुरत नहीं है automatically show हो गया 10,000 तो हम ना assets के उपर depreciation तो लगाते हैं, लेकिन उस assets का depreciation कैसे लिखते हैं थोड़ा style अलग है, इधर लिख देते हैं machinery जितने का खरीदा है और buy side में लिख देते हैं हम closing balance closing balance किसका एक तो stock का हो सकता है, material का हो सकता है और एक हो सकता है machinery का एक किस का हो सकता है machinery का एक हो सकता है, machinery का मैंने machinery का value इधर भी दिखाया है तो जो बीच का difference है automatically क्या filter कर लेगा अपने आप depreciation, तो हमें depreciation डारेक्ट नहीं दिखाना हमें मसीनरी का ओपनिंग और क्या दिखाना है सर ख्लोजिंग बैलेंस और कई बार ऐसा भी होता है कि या return कर रहे हो तो यह तो दिख्कत है तो buy side में लिख दो buy return Simple ठीक है न अब इनको जब total करेंगे न पहले इस account में कोई दिख्कत किसी को जब इनको total करेंगे न तो क्या आएगा surplus इनको total करेंगे तो क्या आएगा surplus लेकिन सबसे ज्यादा जो होता है सबसे जयासा बीडर ही कमाते हैं और रुदर नुक्सान ऐसे होता है कि उसने आगर मान लो भीवार कोई टेडी कर दी तो अब मालिक आए गागा आप तेरे को पैसे प्रॉफिन रुपर नहीं किया मालिक ने धुला तो नहीं क्लिकित अब होगे गल्ती आगे से नहीं क लेकिन इसके उपर तो प्रॉफिट डे देगा इसके उपर अगर टुट जाकर बहर देगा तो कल के दिन अगर तिरुको मालिक पैसे नहीं देगा तू तो तो उसकता उसमें से मुझे मैं उमीद है कि मिलेंगे हो सकता उसमें से मुझे कितना मिले स्रिफ 80 मिले तो जितना तुझे profit मिल रहा है सिर्फ उसी को profit मान के tax दे बाकी को मत दे इसको दो हिस्से में बाट दिया गया दो हिस्से में बाटने का मतलब कहानी हम आगे और लेके गया इस कहानी को हम आगे और लेके गया आगे क्या लेके गया buy side में लिखा buy surplus और इसको दो पार्ट में बाट दिया एक तो चला जाएगा हमारा profit हो जाएगा जिसको बोलेंगे costing क्यूंकि cost का profit and loss है तो इसलिए बोल देंगे costing और एक जिसको हम बोल रहें के यानि अपने profit को reserve कर लेंगे हम reserve का मतलब जानते हो कि हम इस profit को नहीं मान रहे के हमारा profit है यह balancing करा जाएगा तो sir मुद्दे की बात यह आती है कि sir हम कैसे buy-ficket करेंगे कि कितना part हमारा profit का है कितना नहीं है इसके लिए कुछ हमें conditions याद करने होते हैं कि अगर आपका इतने percent work done हुआ तो इतना part आप profit मानिए इतना part reserve रखिए इतने percent done हुआ तो वो condition मैं लिखने जा रहा हूँ पहले यहां तक देखिए आप सभी बच्चों को समझ में आ गया है यहां तक format हर बच्चों को समझ में आ गया क्या है यहां तक यहां तक सभी बच्चों को format समझ में आ गया क्या यहां तक format हर बच्चों को समझ में आया बताएं फटा-फट हाँ या ना देखिए इस चीज को आप समझ के करेंगे ना तो बड़े आसानी से हो जाएगा लेकिन अगर आप सोचेगे ना कि छोड़ो क्या समझना क्या नहीं समझना तो फिर दिक्कत हो जाएगे समझ के करना है आपको इसको सर लास्ट वाला depreciation वाला point एक बार फिर से repeat कर दो ओके depreciation का मतलब है कि हम depreciation को directly यहां नहीं दिखाएंगे उस assets को कितने का खरीदा था और depreciation लगने के बाद कितने का बचा इधर दिखा देंगे इधर ज्यादा value आएगा इधर कम value होगा तो बीच का difference जो बन रहा होगा automatically किसका part बन जाएगा वो depreciation का बन जाएगा ठीक है सर अब condition क्या कहता है rule क्या कहता है rule देख लीजिए rule कह लीजिए condition कह लीजिए situation कह लीजिए मैं rule नाम दे देता हूँ अगर आपका if work done if contract complete less than less than 25 percent कितना less than 25 percent तो आपको profit जो मानना है इसको na CPL कहूंगा costing को तो CPL costing profit and loss zero होगा costing profit and loss क्या होगा और सर यह profit पर रूल लगा होगा loss में क्या rule लगाना loss तो loss है आपका क्या है ना CPL मतलब यह वाला हिस्सा यह बोल रहा हूँ CPL का मतलब यह वाला खेक है ना यह कितना होगा zero जैसे मान लेते हैं कि हमारा कामी done हुआ 20 percent और यहां से surplus आए 50,000 तो हम पूरे 50,000 reserve में डाल देंगे CPL में कुछ में नहीं आएगा समझे बाता लेकिन लेकिन आपका if contract done 25 percent के बराबर या उससे ज़्यादा लेकिन 50 percent से कम लेकिन 50 percent से कम तब यहां पर हम क्या करेंगे हम लेंगे CPL is equal to CPL is equal to surplus into 1 by 3 into cash receive divided by work certified यह formula लगा के जो हमें मिलेगा वो होगा sir cash receive हमेशा सवाल में given होगा work certified यही वाला आएगा surplus यह वाला आएगा 1 by 3 formula का part है जिसे साब से निकालते हैं ठीक है कहा गया sir number 3 जब हम practical question में apply करेंगे ना तो बड़े अच्छे से समझ मैंगा number 3 कहा गया if contract done 50% के बराबर या जादा but less than 90% बस less than 90% 90% से कम ठीक है तब आपको लेना है CPL is equal to surplus into 2 by 3 into में cash receive divided by work certified और चौत्था point क्या बनेगा क्या रहे गया if अभी न यह आपको थोड़ा सा न अलग रहों का सर पता नहीं शुरू में तो मजा रहा था यह point आगे तो थोड़ा सा complicated बन रहा है तो बहुत आसान है जब सवाल करेंगे तो if contract done आपका less than ही तो लोगा है ऐसे less than होता है न और यह वाला ज्यादा और यह कम अगर आपका 90% से क्या हुआ ज्यादा हुआ ठीक है 90% से ज्यादा हुआ तब आप करोगे तब आप formula लगाओगे तब आप formula लगाओगे तब आप formula लगाओगे surplus into में cash received divided by contract price ठीक है न इस formula से जो निकल के आएगा वो कहाँ पहुचेगा सर यहाँ और balancing figure यह वाला होगा हमें से ठीक है न अब सर मुद्दे की बात है सर contract कितना done हुआ उसका भी कोई formula है formula तो नहीं है मैं simple सी बात कहूँ कि मैंने contract लिया था दस लाक का और मैंने certified सब मिला के जो certified हो गया मेरा certified हो गया done वो हो गया मान लेते हैं दो लाक रुपे का तो बताओ कितने percent काम complete हो गया मेरा कितने कदर contract दस लाक certified कितना हो गया कितने percent काम complete हो गया 20 परसेंट हो गया न तो आप formula कैसे लगाया आपने 20 परसेंट आपने वर्क certified WC लिख रहा हो divided by contract price गुणा में यानि इंटु में 100 इंटु में 100 सभी बच्चों ने बता दिया 20 परसेंट तो वर्क certified निकालना होगा तो हम इस तरीके से निकालेंगे इधर जगह नहीं था इसलिए मैंने इधर कर दिया पहले format format समझे आप बाकी contractory और balance sheet में तो कुछ है यह नहीं सर बड़ा आसान सा chapter है वह पहले format format समझे आप फटाफट से बताइए कोई दिक्कत मैं again कह रहा हूं जिसको यह समझ में नहीं आ रहा है ना formula लेकिन जब मैं guarantee में लेता हूं कि आपका यह एकदम favorite chapter बन जाएगा जब हम practical question करेंगे बच्चा यह कहता है कि सर यही chapter मजा हा रहा है इस chapter में तो पक्के हो गया नमबर और यह 15 नमबर का सवाल आता है इतना सा करने को 15 नमबर का सवाल एक बार नहीं कईयों बार आया हुग है आप देख सकते हूं एक बार rule fit से explain करें रूल में क्या कहता है अगर आपका contract complete 25% से कम है 25% से क्या है कम तो ऐसे situation में CPL में कितना डालोगे 0 मतलब आपका profit ही नहीं मत मानो profit है लेकिन 25% हो गया या उससे ज्यादा हो रहा है लेकिन 50 से ज्यादा ना हुआ हो यानि 25 और 50 के बीच में रहा तो बोला गया आपको profit ये मानना है तो आपको profit ये मानना है ठीक है लेकिन अगर आपका काम 50% से उपर होगे तो 90 से उपर मत जाना 90 तक रहा तो आपको profit ऐसे निकालना है आपको profit ऐसे निकालना है लेकिन अगर मानलो 90% भी काम complete होगे तो almost completion stage पे आगया आप complete पे हो तो आपको profit ऐसे मानना है यानि अगर 25 से कम है 0 25 और 50 के बीच में 1 by 3 याद रखना है और cash receive work certified इसकी कहानी जब practical question करेंगे तो समझेंगे हम cash receive work certified का मतलब क्या होता है कि हम इसको अभी ज़्यादा detail में लेके जाऊँगो तो साथ आपको थोड़ा confusion create हो जाए तो जब question करूँगो तो मैं उसमें बिल्कुल detail में बताऊँगा इसके बाद जब तीसरा क्या है हमारा 50% से ज़्यादा लेकिन 90% से कम तो two by three contact receive work certified है हमारा cash receive सरी contact price मैंने बुला cash receive cash receive always question में mention होगा और work certified भी हमेशा question में given होगा तो इसकी तो tension खतम two by three ज़्याद करना है और surplus आपको निकालना पड़ेगा ये वाला surplus जाएगा है ठीक है ठीक है किसी को कोई doubt बताईए किसी को कोई doubt है तो 50% अगर exact होगा तो 50% मैंने देखो ने इसके नीचे equal का symbol लगा है 50% exact हुआ तो इसमें आ जाएगा और यहाँ देखो less than है तो 50% से कम हुआ तो इधर आ जाएगा 25 से कम हुआ तो exact 25 हुआ तो इधर आ जाएगा क्लियर तो आज हमने question जितने भी थे कहा तक कर लिये sir question तो कुछ नहीं किये एक basic basic concept ले लिया basic basic concept क्या लिया sir ये contract account हमारा chapter है और ठेकेदार इस chapter को बनाएगा contractor इस chapter को बनाएगा और जो contract देता है उसको क्या बोलते है contractee बोलते हैं यहाँ कितने तरीके के account बन सकते हैं एक बनेगा हमारा contract account एक बनेगा contractee और एक बनेगा balance sheet लेकिन ज़्यादत है सवाल जो आता है सिर्फ किसका आता है contract account का contract account बनाने के लिए क्या करना होगा इधर सारे खर्चे और इधर सारे income income की बात करें तो income एक ही होता है हमारा जो कि हमें पैसे मिलता है पैसे दो तरीके से मिल सकता है या तो work certified से मिलेगा या work not दोनों को मिला के हमें मिल जाएगा इसके बाद बात करें profit जो profit निकल के आएगा वो सारा profit हमें profit नहीं मानना उस profit में से भी कुछ हिस्से को हमें क्या करना है reserve में transfer करना है तो कितना profit profit मानना है तो वे 25 से जादा और लेकिन 50 से कम होता है तो आप कुछ पैसा कमा रहे हो वन भाई 3 हिस्सा आप कहा मान लो profit में मान लो cash received divided by work certified के अगर आप 50 से भी उपर पहुंच गया है तो आप 2 भाई 3 अपने surplus में मान लो profit के CPL में मान लो बाकी कहां डाल दो reserve में और अगर आप ज्यादा कमाते हो तो सारा पैसा लगबग लगबग profit में आ जाएगा कुछ reserve रखने की जुरत नहीं पड़ेगी 90% में आप देखोगे क्योंकि यहां पर 1 by 3 1 by 2 कुछ भी नहीं रखा है ठीक है ना बताइए clear हाँ यह लगबग 4th unit का chapter बोल सकते है unit दिया एक किताब में देखना कौन सी unit का है दी यू का किसी के पास लेबस था ना फोन में दिखा रहे थे costing का हाँ यूनिट फोर्थ कहा दिखाने एक बार मैं बता दू मैंने गलती कर दी पहले मुझे ने बता देना चाहिए था unit 3rd 4th method of costing मेरे दिमाग में नाम यह याद नहीं आ रहे था method of costing इसमें दो चेप्टर है एक यह है आपका contract एक है process account एक इसके अंदर आएगा process account और इसमें दिख रहा है नहीं दिख रहा है process joint product और इसके बाद तो हम process भी करने वाले है method of costing unit 4 इसी में service costing भी है service costing तीन चेप्टर है unit 4 और जो unit number 4 है न तो ऐसे बात करें न हम life के अंदर तो कुछ ऐसा area होता है ऐसा core होता है जहां पे के मान के चलो सबसे ज़्यादा तो unit number 4 से सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा सबाल पूछा जाएगा कई बार ऐसा हुआ है कि इस unit से 30 से 45 नंबर का स नंबर का question आना तह है minimum question आना पक्का है 20 मांक्स का देखो 15 का या तो यह आए यह आ जाता है पंदरा का process आ जाता है या service आ जाता है उसके बाद इसके भी छोटी-छोटी question पूछ लेते हैं profit दे देंगे surplus और बोलेंगे इसका बताओ contract account में कितना पाट जाएगा इस तरीके स ठीक है ना एक्जामपल कल कल क्या है Saturday है इस चेप्टर में कितने unit लगेंगे सवाल मेरे खाल जादा नहीं है इस चेप्टर के सवाल मेरे खाल 12-15 सवाल होंगे तो मानके चलो 4 classes 4-5 classes मानके चलो 5 classes का मतलब आप 10-12 दिन 5 classes भी नहीं लगने वाले छोटे छोटे कुश्चन सा है एक्जामपल अभी करा नहीं पाएंगे थोड़ा सा मिर को भी देखना है मैंने इसलिए अज नया चप्टर स्टार्ट किया अगर एक्जामपल भी डाल दूगा फिर ये वाला portion ना heavy हो जाएगा काफी आपके लिए मैं परफोर्सनेट भी समझाने लगूँगा तो फिर बो कि कुशल अभी नहीं करेंगे कुश्चन सरी काजल अभी नहीं करेंगे कुश्चन ओनर्स में आता बिल्कुल मैं जब बोल रहा हूं ना जब मैं बोलता हूं 15 मार्क्स तो सब बच्चों के लिए 15 मार्क्स का होता है सब के लिए important chapter है करेंगे